अगले आदे घंटे के दौरान हम आपको बताएंगे किस क्रिशी जिन्स के भाव में आई तेजी किस में आई मंदी साथ ही जानेंगे कि आगे किस और जा सकता है बाजार आज हम खासत और से बात करेंगे गेहूं, मूंगफली, मूं, टमाटर, लहसुन और ग्वार की इसके लावा भी कई और जिन्सों के भाव आप मंदी खबर में जान सकेंगे लेकिन मंदी खबर की शुरुआत करेंगे सबसे पहले सुर्खियों के साथ दाहौद मंदी में 75 रुपए मजबूत होकर 2775 रुपए पर हुए गेहूं के सौधे, खाते गाउं मंदी में 35 रुपए गीराग गेहूं का भाव चले मंदी खबर की शुरुआत करते हैं, सबसे पहले गेहूं के बारे में हम बात करेंगे मंदी में मंदी में गेहूं के सौधों में उठा पटक के साथ कारुबार हुआ वहीं बात आवक की करें तो इन दिनों मंदी में गेहूं की आवक समान देखने को मिल रही है बता दें कि घरिलुस्तर पर इस साल गेहूं की पैदावार में बढ़ा देखने को मिल सकती है जिसका असर गेहूं के बाजार भाव पर पढ़ सकता है आए गेहूं पर देखते हैं क्विशेश रिपोर्ट हाल ही में केंदर सरकार ने विपढ़न सीजन दो हजार चौबिस पच्चिस के लिए रभी फसलों के नियूनतम समर्थन मूल में बढ़ोत तरीकी है जिसमें रभी गेहूं भी शामिल है रभी गेहूं की MSP साल 2023-24 में 2125 रुपए प्रतिक विंटल थी जिसे बढ़ा कर 2275 रुपए प्रतिक विंटल कर दिया गया है फिलहाल मंडियों में गेहूं की आवक सामान ने है हाजर भाव की बात करें तो एग मार्कनेट के मुताबिक गेहूं गुजरात की धोराजी मंडि में 8 अप्रेल को लोकवान गेहूं का भाव था 2490 रुपए 9 अप्रेल को इसके भाव में 30 रुपए की गिराबटाई और भाव 2460 रुपए पर आ गया राजी की ही दाहूद मंडि में इस दोरान गेहूं के सौदों में बढ़त के साथ कारुबार हुआ यहां 8 अप्रेल को गेहूं का भाव था 2700 रुपए 9 अप्रेल को इसके सौदे 75 रुपए बढ़कर 2775 रुपए पर हुए मध्यप्रदेश की दोर मंडि में 8 अप्रेल को लोकल गेहूं का भाव था 2400 रुपए 9 अप्रेल को इसके सौदों में 10 रुपए की नर्मी आई और भाव 2390 रुपए पर आ गया खाते गाउं मंडि में 20 सौंबार को गेहूं का भाव था 2360 रुपए मंगलबार को इसके भाव 35 रुपए लुढक कर 2325 रुपए पर हुए राजस्थान के मंडियों में गेहूं के भाव की बात करें तो यहां मंगलबार को जैपुर मंडि में गेहूं का भाव रहा 2310 रुपए लालसोट मंडि में भाव रहा 2350 रुपए उदैपुर मंडी में गेहूं के सौधे 2800 रुपए पर हुए वहीं बात गेहूं के पैदाबार की करें तो 29 परवरी को कृशी इभम किसान कल्यान मंत्राले की ओर से साल 2023 के लिए प्रमु खरीफ और रवी मौसम फसलों की पैदाबार का दूसरा अग्रिमनुमान जारी किया गया है कुल गेहूं की पैदाबार को देखें तो साल 2023 के दौरान गेहूं का उतपादन 1120.190 अनुमानित है जो पिछले साल के 1115.54 लाग टन उतपादन की तुलना में 14.65 लाग टन अधिक है चले रुक करते हैं अपने बाजार के जानकार शेशरवास्ताव जी का शेशरवास्तर जी मौजुदा संकेतों को देखते हुए गेहूं के बाजार भाव आगे किस ओर जाते हुए दिख रहे हैं गेहूं की बात की जाए तो गेहूं की कीमतों में इस्तिर्था का रुख देखने को मिल ला है एक तरफ जहां मांग सामान है वहें दूसरी तरफ आवक जारी है जहां तक बर्ष 2024 पचीस में गेहूं की उत्पादन की बात की जाए लगवग 11,20,000 गेहूं की उत्पादन होने की संभाबना है जो पिछले साल के तुल्णा में लगवग 1.40 पर्तिशत अधिक है उतार चरहों का रुख देखने को मिल सकता है जिन किसानों के पास गेहूं का स्टॉक है उनके लिए क्या सला देंगे आप जिन किसानों के पास गेहूं का स्टॉक है मेरे विचार सों को इस्जार करना चाहिए आने वाले कुछ दिनों तक मांग में उतार चरहाओ के कारण इसकी कीमतों में बहुत ज़्यादा तेजी की संभाबना नहीं दिखाई दे रही है लेकिन आने वाले समय में फिर से इसकी कीमतों में मजबूती का रुख देखने को मिलेगा तो हमारे बाजार के जानकार हैं शेशर वास्ताव जी इनके राई के अनुसार किसान भाई मंडी का रूख करेंगे तो जरूर मुनाफ़ा कमा पाएंगे शेशर वास्ताव जी आप मारे साथ बने रहें हम आपसे आगे भी जानकारी लेते रहेंगे आगे बढ़ते हैं अब बाकी की सुर्खियों की तरफ रुख करते हैं चलागे बढ़ते हैं और बात करते हैं मुफली के बारे में इन दिनों क्रिशी उपच मंडियों में मुफली की आवक समाने बनी हुई है भाव की बात करें तो मंगलवार को कुछ मंडियों में मुफली के भाव में तेजी रही जबकि कुछ मंडियों में सौरान मुंफली के सौदों में नर्मी के साथ कारूबार हुआ बताते चलें कि इस साल देश से होने वाला मुंफली का न्रियाद बीते साल के मुकाबले 11,000 तन्स से ज़ादा हुआ है मुंफली बर आए देखते हैं एक विशेश रिपोर्ट इस दोरान मुंफली के भाव में नर्मी देखने को मिली फिलाल मंडियों में आवक सामाने है एक मार्कनेट के मताबिक गुजरात की ध्रोल मंडि में 8 अप्रेल को मुंफली का भाव रहा 5590 रुपए 9 अप्रेल को इसके भाव में 180 रुपए की तेजी आई और भाव 5770 रुपए पर जा पहुचा जबकि राजी की ही सावर कुंडला मंडि में इस दोरान मुंफली के सौदो में गिरावट के साथ कारोबार हुआ 8 अप्रेल को मुंफली का भाव था 5705 रुपए 9 अप्रेल को इसके सौदे 450 रुपए लुड़क कर 5255 रुपए पर हुए जेतपुर मंडि में 8 अप्रेल को मुंफली का भाव था 5905 रुपए 9 अप्रेल को इसके सौदे 100 रुपए मजबूत होकर 6500 रुपए पर हुए वेरावल मंडी में बीते सोमवार को मुंगफली का भाव रहा 5925 रुपए मंगलवार को इसके सौदों में 115 रुपए का उठाव आया और भाव हो गया 6040 रुपए घरे उनों इस तरपर इस साल रभी और खरीफ मुंगफली की पैदावार में कमी देखने को मिल सकती है क्रिश मंत्राला के दूसरे अग्रिम अनुमान के मुताबिक साल 2023 के दौरान कुल मुंगफली की उपज 86.54 लाख टन होने का अनुमान जताया गया है जबकि बीते साल की समान अवधि के दौरान कुल मुंगफली की पैदावार 102.97 लाख टन रही थी यानि मुंगफली की उपज में साल 2023-24 के दौरान 16.4-3 लाख टन की कमी देखने को मिल सकती है जिसका असर क्रिश उपज मंडियों में मुंगफली के बाजार भाव पर पड़ सकता है मुंगफली के निर्यात की बात करें तो एपीडा की और से हाल ही में जारी ताजा आकड़ों के मताबिक वितवर्ष 2023-24 के दौरान अप्रेल से जन्वरी महीने के दौरान मुंगफली का निर्यात 5,38,000 टन के पार पहुँच गया है जबकि बीते साल इस दौरान मुंगफली का निर्यात 5,26,935 टन का रहा था चलिए फिर से रुख करेंगे अपने बाजार के जानकार शेशर वास्तव जी का शेशर वास्तव जी आने अले दिनों में मुंफली का बाजार किस और जाता हुआ दिख रहा है मुंफली की बाजाए तो किम्तों में नर्मी का रुख देखने को मिल ला है एक तरफ जहां मांग सुस्त है वहीं दूसरी तरफ कुछ मंडियों में आवक में कमी देखने को मिली है जहां तक इस जाइद सीजन में मुंगिफली की बुआई की बात की जाये लगवका 3,89,000 हेक्टेयर भुमी में मुंगिफली की बुआई हो चुकी है जो पिछले साल के इस सीजन की तुल्ना में अधिक है आने वाले समय की बात करें तो आने वाले समय में मांग में कमजूरी के कारण कुछ दिनों तक मुंगफली की किम्टों में नर्मी का रुखी देखने को मिलेगा इसके साथ एक किसान भाईयों के लिए क्या सलाह देंगे आप शिर्फ रास्तो जी जिन किसानों के पास मुंग फली का स्टॉक है मेरे विचार से उनकों इसजार करना चाहिए कुछ दिनों तक मांग में नर्मी के कारण इसकी कीमतों में बहुत जादा तेजी की संभाबना नहीं दिखाई दे रही है लेकिन उसके बाद मांग में मजबूती से फिर से इसकी कीमतों में तेजी का रुख देखने को मिलेगा तो बाजार के जानकार शिर्शरवास्तव जी की राय अपना यह उसे आप से मंडी का रुख करेंगे किसान भाई तो आप मुनाफ़ा कमा सकते हैं शिर्शरवास्तव जी आप बने रही हमारे साथ हम आपका बहुत सेब का भाव 6,000 रुपे रहा और राजस्थान की जोदपूर मंडी में सेब का भाव 7,000 रुपे रहा आपको बता दी कि सेब के सभी भाव आवक और गुडवत्ता की अनुसार रहे आगे बढ़ते मंडी कबर में और यहां पर एक वक्त हो गया है तोटे से ब्रेक का ब्रेक क करकार की प्राथ मिख्ता का केंद्रक्रिशी हर दिन नए इबारत आप मेर भर नया भारत आधनिक तक्नीक और विज्ञान का मेल किसानों की मेहनत है ये नहीं है कोई आसान खेल पीज से बाजार तर अनदाता से खरिदार तर खेती किसानी से जुड़ा हर मंधन जानने के लिए देखे क्रिशी दर्शन देखे क्रिशी दर्शन सुमवार बुधवार शुकरवार शाम साथ बजे सिर्फ दूर दर्शन किसान चैनल पर ब्रेक के बाद एक बाद फिर से आपका दूर दर्शन किसान पर स्वागत है आप सब देख रहे हैं मंधी खबर मंधी खबर की सिस्से में हम जानेंगे लेसुन के बारे में लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं मूंग के बारे में क्रिशी उपज मंडियों में मूंग की आवक सामा ने बनी हुई है हाजर भाव पर नजर डालें तो एगमाकनेट के मुताबिक मंगलवार को महराष्ट की पूरे मंडी में मूंग का भाव नौ हजार साथ सो रुपय रहा वहीं उत्तरप्रदेश चलते हैं जहाँ पर आजमगर्ण मंडी में भाव मूंग का आट हजार आटसो पचास रुपह रहा रहा हाथरस मंडि की बात करें तो यहां पर रमूंग का भाव 8,860 रुपे पर रहा जबकि लखनव मंडी में मूंग के सौदे 8,850 रुपे पर हुए घरेलुस्तर पर इस साल कुल मूंग की पैदावार में कमी कानुमान जताया गया है कृशी मंतराले के दूसरे अग्रे मनुवान के मुताबिक देश में साल 2023 के दौरान मूंग की पैदावार 15,60,000 टन होने की उमीद है जो बीते साल की सामान अवधी के दौरान 36,76,000 टन रही थी चलिए रुक करते हैं अपने बाजार के जानकार शरशरवास्तर जी लगातार हमा साथ बने हुए है शरशरवास्तर जी मूंग के मौजूदा संकेतों को देखते हुए आगे का भाव और बाजार किस तरफ जा सकता है मौंग की बात की जाए तो कीमतों में मजबूती का रुख देखने को मिल रहा है मांग अच्छी निकल कर आ रही है आवक जारी है जहां तक इस जायद सिजन में मौंग की बवाई की बात की जाए लगवद 6,52,000 हेक्टियर भूमी पर मौंग की बवाई हो चुकी है जो पि के लिए क्या सला है आपकी जिन किसानों के पास मौंग का स्टॉक है मेरे विचार को इंतजार कर सकते हैं आने वाले समय में भी मौंग की मांग में बढ़ुत्री की संभावना है जिस कारण से इसकी कीमतों में तेजी का रुख बरकरार रहेगा जिए तो बाजार के जानका मैं हर्गणा की पानिपत मंडी में केले का भाव 2,200 रुपए रहा हिमात्य प्रदेश की कुलू मंडी में केले का भाव 3,600 रुपए रहा पंजाब की जलालाबाद मंडी में केले का भाव 2,750 रुपए रहा अब आतम कर लेते हैं लैसुन की इस साल घरिलु सतर पर लैसुन होने कारुमान जताया गया है जबकि बीते साल इस दौरान लैसुन की उपच 35,343,436 टन रही थी यानि साल घरेलु स्थर पर लैसुन की पैदावार बीते साल से एक लाख 54,000 टन कम होने की उमीद है जिसका असर लैसुन के बाजार भाव पर पढ़ सकता है फिलाल क्रिशी उपच मंडियों में लैसुन की आवक सामाने बनी हुई है भाव की बात करें तो एक मागनेट के मताबिक मंगलवार को उत्रप्रदीश की इलाहाबाद मंडी में ल लैसुन का भाव 9,750 रुपे रहा अगर गाजियाबाद मंडी की बात करें तो यहां पर लैसुन का भाव 9,500 रुपे पर रहा और जबकि राज जी की ही लखीमपुर मंडी में इस दौरान लैसुन के सौदे 9,950 रुपे रहा रहा है रोकरते हैं बाजार के जानकार शेचर लैसुन का बाजार आगे के सौर जाता हुआ देख रहा है लैसुन की बात की जाए तो कीमतों में नर्मी का रुख देखने को मिल ला है मांग सामान है आवक जारी है जहां तक आने वाले समय की बात की जाए आने वाले समय में कुछ दिनों तक लैसुन की कीमतों में नर्मी की संभावना है किसान भाईयों के लिए क्या सलाह देंगे आप शेशर वास्ताव जी जिन किसानों के पास लेसुन का अच्छी भंडारन चमता है वो इंतजार कर सकते हैं कुछ दिनों तक इसकी कीमतों में थोड़ा नर्मी का रुख देखने को मिल सकता है लेकिन उसके बाद मांग में मजबूती से फिर से इसकी कीमतों में अच्छी तेजी का रुख देखने को मिलेगा तो किसान भाईयों के पास अगर लेसुन का स्टॉर कर थोड़ा इंतजार कर सकते हैं आपको आने वाले समय में मांग में तेजी के चलते भाव में तेजी देखने को मिलेगी औ और आप मुनाफ़ा कमा सकते हैं, शेशुरास्त्रप जी आप महात साथ बने रहें, हम आप से आगे भी जानकारी लेते रहेंगे, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं, अंगूर के बाजार भाव की, हर्याना की पानीपत मंडी में अंगूर का भाव 6,000 रुपे रहा, हिमात के सभी भाव आवक और गुडवत्ता के अनुसार रहे। फिलार यहां वक्त हो गया है एक और छोटे से ब्रेक का, आगे हम बात करेंगे गौार और टमाटर के हाल के बारे में तब तक हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए दुरदर्शन के साहरे। कहां होगी बारिश? किस जल्हा पड़ेगी बर्फ? कहां रहेगा गोरा? कहता रहेगा तापमान? कहां रहेगी मौसम की स्थिती? जानने के लिए देखिए मौसम खबर रोजाना शाम साड़े साथ बजे सिर्फ डीडी किसान पर ब्रिक के बाद एक बाद फिर से आप सभी का स्वागत है अब हम बात करेंगे टमाटर की मंगलवार को जादा तर क्रिशिव पच मंडियों में टमाटर की आवक सामान देखने को मिली एक मागनेट के मुताबिक 9 अपरेल को गुजरात की दीशा मंडी में टमाटर का भाव साथ सो पचास रुपे रहा वही हर्यना की गोहाना मंडी में अगर बात करें टमाटर के भाव की तो वहाँ पर भाव सोला सो रुपे रहा पानिपत मंडी में टमाटर 1400 रुपे पर भी पर भी है, जब की महराश की पूर्णे मंडी में इस दोरां टमाटर के सौधे 850 रुपे पर वर रहे तो इस साल टमाटर की पैदावार में कमी देखने को मिल सकती है क्रिशी मंत्राले के बागवानी फसलों के लिए जारी पहले अग्रिम अनुमान के मुताबिक साल 2022 में टमाटर की पैदावार 20.62 मिलियन टन हुई है जबकि पिछले साल की समान अवधी के दौराण टमाटर की उपच 20.69 मिलियन टन रही थी रुक करते हैं शिश्रवास्तफ जी बाजार के जानकार लगाता हमसाथ बने हुए हैं शिश्रवास्तफ जी महजुदा संकेतों को देखते हुए टमाटर के भाव और बाजार किस और जाता हुआ देख रहा है टमाटर की बात की जाए तो टमाटर की कीमतों में नर्मी का रुख देखने को मिल ला है मान सामान है आवक जारी है जहां तक आने वाले समय की बात की जाए आने वाले समय में कुछ दिनों तक टमाटर की कीमतों में नर्मी का रुख देखने को मिलेगा जी तो हमारे जो बाजार के जानकार है शिश्रिवास्तव जी कि आउनका यही कहना है कि जो किसान भाई टमाटर का स्टॉक रखे हुए उनको थोड़ी साधानी बरत के चलनी चाहिए जिस तरह से उनने बताया कि अभी आपको नर्मी देखने को मिलेगा हो सकता है कि आनल समय म मंडी में अमरूत का भाव 5,000 रुपे रहा पंजाब के लुध्याना मंडी में इसका अमरूत का भाव 3,500 रुपे रहा जालंधर सिटी मंडी में अमरूत का भाव 2,600 रुपे रहा उत्रप्रदेश की हसनपूर मंडी में अमरूत का भाव 1,840 रुपे रहा आपको बता दे मंडी में संत्रे का भाव 4,000 रुपे रहा उत्रप्रदीश की आजमगर मंडी में भाव संत्रे का 3,200 रुपे रहा और हात्रस मंडी में संत्रा 3,980 रुपे पर बिका आपको बता दें कि संत्रे के सभी भाव आवक और गुडवत्ता के अनुसार रहें अब आखिर में हम बात गौर की करेंगे गौर के आवक इन दिनों मंडियों में सीमित देखने को मिल रही है हाजर भाव पर नसर ढ़ालें तो एक माकनेट के मुताबिक मंगलवार को गुजराद की भचाउं मंडी में गौर का भाव 4875 रुपे रहा हलवत मंडी में इस दौरान गौर का भाव 5100 रु निर्याद तक है देश बड़ी मातरा में दूसरे देशों को गौर उत्पादों के विभिन रूपों का निर्याद करता है भारत हर साल कुल गौर गम की उपच का करीब 90 फीस्दी निर्याद कर देता है वहीं गौर गम के निर्याद पर अगर नज़र डालें तो आइपेड किया है जबकि बीते साल इस दोरान गौर गम का निर्याद तीन लाख पचास अजार पांसो चौरासी टन का हुआ था बतादें कि भारत में गौर गम की खेती राजस्थान गुजरात हर्याना पंजाब उत्रप्रदेश मध्य प्रदेश तमिल नाडू महरास्ट करनाटक आ देखत हुए इसका बजहर आगे किस और जाता रहा है लिए मजबूती के कारण आने समय में की किमतों में तेजी का रुख देखने को मिल सकता है गौर का स्टॉक रखने वाले किसानों के लिए क्या सला देंगे आब? जिन किसानों के पास गौर का स्टॉक है मेरे 400 इंतिजार कर सकते हैं आने वाले दिनों में एक तरफ जहां घरेलू मांग में बढ़ोत्री की उमीद है वहीं दूसरी तरफ गौर गम के निरात मांग में की भी अच्छी संभावनाएं हैं मांग में मजबूती के कारण आने वाले समय में गौर की कीमतों में अच्छी तेजी का रुख देखने को मिल सकता है जी तो बाजार के जानकार शेचर वास्तव जी का यही कहना है कि घरेलू मांग और निर्यात मांग के चलते आपको गौर गब के भाव में तेजी देखने को मिल सकती है आने वाले समय में जो हमारे बाजार के जानकार हैं इनकी राई के अनुसार अगर मंडी का रुख करेंगे तो आप मुनाफ़ा कहमा पाएंगे शुचर वास्तव जी आपने समय निकाल कर कृशी जीनस तो पर जो महत्पून जानकारी हमारे किसान भाईयों के लिए साधा की उसके लिए आपका बहुत शुक्रिया, समय देने के लिए आपका बहुत शुक्रिया अगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं, आज के मंडी काबर में बस इतना ही उमीध है कि किसानों को अपनी उपच का सही भाउ लेने में मंडी काबर से मदब बिख रही होगी अब हम आपको टेलिविजन स्क्रीन पर QR कोड दिखाने जा रहे हैं, इस QR कोड को स्कैन करके आप सीधा डीडी किसान की YouTube चैनल पर जातकर मंडी खबर के स्काइकरम को कहीं भी किसी भी वक्त बैठ कर देख सकते हैं इसके साथ ही आप से लेते हैं विदा फिर से होंगे हाजिर तमाम करशी जिन से खुभाव लेकर तब तक आप बने रहें और टेकते रहें दूदर शंकिसान नमस्कार